जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, रविवार 29 सितंबर से शारदीय नवरात्र शुरू हो रहे हैं। इस बार माँ हाथी पर सवार होकर आ रही हैं। माँ दुर्गा जो अपने साथ कई शुभ संयोग भी ला रही हैं। इन्हीं शुभ योगों के बीच अब की बार नवरात्र में घट स्थापना यानी कलश बैठाया जाएगा। देवी भागवत पुराण के अनुसार कलश भगवान गणेश का स्वरूप है, जिसमें सभी तीर्थ, समुद्र, वरुण, पवित्र नदियों सहित अनेक देवी देवताओं का वास होता है। कलश स्थापित करने के बाद भगवान गणेश का स्वरूप बन जाता है, जो विघ्नों को दूर करता है, विघ्नों को हर लेता है। नवरात्र बिना किसी बाधा के पूर्ण हो, इसलिए देवी की पूजा आरंभ करने से पहले घट यानी कि कलश स्थापना की जाती है और हर दिन देवी की पूजा करने का विधान है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या होगा। रविवार को सूर्योदय के बाद से कलश स्थापित किया जा सकता है। इस दिन सूर्योदय से चार घंटे तक और अभिजीत मुहूर्त में मिट्टी और रेत पर कलश बैठाकर संकल्प लेकर कलश स्थापित करना चाहिए। बिना संकल्प के पूजा अधूरी मानी जाती है। दोस्तों, इस बार नवरात्र प्रतिपदा तिथि और कन्या लग्न में शुरू हो रहे हैं। इस दिन पाँच ग्रह शुक्र, सूर्य, चंद्रमा, मंगल और बुध एक ही लग्न में होंगे। इस लग्न में और हस्त नक्षत्र के दौरान कलश बैठाना बहुत ही शुभ रहेगा। अगर कन्या लग्न में कलश स्थापित नहीं कर पाते हैं तो धनु लग्न में आप कलश स्थापित कर सकते हैं। कलश स्थापित करने का दिल्ली में जो शुभ मुहूर्त है वो है छः बजकर सत्रह मिनट से सात बजकर चालीस मिनट तक। कन्या लग्न का शुभ मुहूर्त है और वहीं धनु लग्न का शुभ मुहूर्त होगा ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। मुंबई में ये शुभ समय होगा छः बजकर चौंतीस मिनट से सात बजकर पचास मिनट तक। ये कन्या लग्न का समय है और धनु लग्न का समय होगा बारह बजकर सात मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट तक। वहीं कोलकाता में ये शुभ समय होगा पाँच बजकर तीस मिनट से छः बजकर पचास मिनट तक। ये कन्या लग्न का समय है और धनु लग्न का कोलकाता में समय होगा ग्यारह बजकर तीन मिनट से ग्यारह बजकर पचास मिनट तक। आइए दोस्तों, अब माँ दुर्गा की पूजा विधि जान लेते हैं। दोस्तों, माता की मूर्ति या तस्वीर के सामने कलश मिट्टी के ऊपर या रेत के ऊपर रखकर अपने हाथों से अक्षत, फूल और गंगाजल लेकर वरुण देवता का आवाहन करें। कलश में सर्व औषधि और पंचरत्न डालें।
कलश के नीचे वाली मिट्टी में सप्त सांध्य और सप्त मृतिका मिलाएं। आम के पत्ते कलश में डालें। कलश के ऊपर एक पात्र में अनाज भरकर उसके ऊपर एक दीपक जलाएं। कलश में पंच पल्लव डालें। इसके ऊपर लाल वस्त्र लपेटकर एक पानी वाला नारियल भी रखें। कलश के नीचे की मिट्टी में जौ के दाने ज़रूर फैलाएं। इसके बाद गणेश जी और सभी देवी देवताओं की पूजा करें। अंत में भगवान शिव और ब्रह्मा जी का पूजन करना चाहिए। इसके बाद माँ भगवती की पूजा करके दुर्गा सप्तशती का पाठ अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, ये था नवरात्रि कलश स्थापना शुभ मुहूर्त और पूजा विधि। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद। जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी?